दोस्तों, हमारे YouTube channel study tips पर आशा करता हूं आप अपने और अपने परिवार का ख्याल बखूबी रख रहे होंगे। दोस्तों, आज है 1 जून 2021 और आज के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs बन सकते हैं वो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। आज है नया दिन 1 जून, तो आज से स्टार्ट करेंगे हम अपना नए दिन का शुरुआत नए current affairs के साथ। दोस्तों, आज का पहला क्वेश्चन है world no tobacco day. World no tobacco day यानी कि विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया गया? तो विश्व तंबाकू निषेध दिवस मनाया जाता है 31 मई को। तो मई मंथ के जितने भी इंपॉर्टेंट डेज हैं, मई मंथ के जितने भी इंपॉर्टेंट डेज हैं, मैंने आपको रिवीजन करा दिया है। आप लोगों को एक बार पीडीएफ में देख लेना है। डेली डेली बेसिस पर मैं रिवीजन कराते जाता हूं। उसी तरह से जून मंथ के भी जितने भी इंपॉर्टेंट डेज होंगे जो एग्जाम में पूछे जाते हैं वो सारे के सारे मैं आप लोगों के लिए लेकर आऊंगा और एक बार पीडीएफ लेकर आ जाऊंगा, जिससे कि आपको सारे इंपॉर्टेंट डेज याद हो जाएंगे। 31 मई को मनाया गया वर्ल्ड नो टोबैको डे यानी कि विश्व तंबाकू निषेध दिवस। 29 मई को कौन सा डे मनाया गया था? तो दोस्तों 29 मई को माउंट एवरेस्ट डे मनाया गया था। 30 मई को कौन सा मनाया गया? 24 मई को कौन सा मनाया गया? आपको मैंने पूरा का पूरा डेली बेसिस पर इंपॉर्टेंट डेज करा चुका हूं। आप अपने पीडीएफ में जाकर उसे रिवीजन कर ले। तो वर्ल्ड नो टोबैको डे जो कि 31 मई को मनाया गया, इसका थीम क्या था? इसका थीम था commit to quit. Commit to quit यानी कि छोड़ने के लिए प्रतिबद्ध। आप जो नशा करते हैं, नशा को छोड़ने के लिए प्रतिबद्ध इसका थीम था। नशा करना एक बहुत ही मतलब अच्छे कामों में नहीं आता है, नशा करना बहुत ही बुरा बुरा चीज़ है। तो इसलिए वर्ल्ड नो टोबैको डे जो कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इसको मनाया जाता है, ठीक है। तो उस उसका थीम रहा है commit to quit. World health organisation की बात करें तो इसका इसका जन इसका हेडक्वार्टर है जेनेवा स्विट्जरलैंड में, जेनेवा स्विट्जरलैंड में। और इसका जो हेड है वो है टेड्रोस अधानोम, टेड्रोस अधानोम, ठीक है, टेड्रोस अधानोम। हमारा अगला क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन पर जाने से पहले आप लोग एक बार इस इस पीडीएफ में आपको दे दिया गया है और पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए डाउनलोड करने के लिए आपको टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना होगा। तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के लिए आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दिया गया है हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। आप वहां जाकर सारे पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और वहां से इन सारे डेज को रिवीजन कर सकते हैं। आप मई के सारे मंथ के, मई के सारे इंपॉर्टेंट डेज को रिवीजन कर सकते हैं इस पीडीएफ को देखकर। और मैंने डे बाय डे इसको याद भी कराया है आप लोगों के लिए। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। 2020-21 UEFA championship league final किसने जीता? तो ये जीत लिया है चेल्सी की टीम ने, ठीक है। चेल्सी फुटबॉल क्लब ने इसको जीत लिया है दोस्तों, और ये जर्मनी की फुटबॉल क्लब है, तो इसके द्वारा जीत लिया गया है 2020-21 यूएफए की चैंपियनशिप चैंपियनशिप लीग को जीत लिया गया है। और इसको हरा, इसने हराया किसको फाइनल में? तो मैनचेस्टर सिटी को हराया था, मैनचेस्टर सिटी को हराया था। और ये जो मैच जो हुआ था 1-0 से इसने हराया था। बात करते हैं कि 1-0 से हराया तो इसको जो एक गोल, एकमात्र गोल करने वाले जो खिलाड़ी थे वो जर्मनी के ही खिलाड़ी थे, ठीक है, एकमात्र गोल करने वाले, और उसका नाम है काई हैवर्ट, उसका नाम था काई हैवर्ट, ठीक है, जर्मनी के ही खिलाड़ी थे, जर्मन खिलाड़ी, और इसका नाम है काई हैवर्ट, और ये चेल्सी की ओर से खेलते हैं। मैनचेस्टर, मैनचेस्टर सिटी को हराकर ये खिताब इसने जीता है। बात करते हैं यूईएफए की, तो इसका फॉर्मेशन हुआ था 15 जून उन्नीस सौ चौवन को, आज से छियासठ साल पहले, ठीक है। और ये जो यू यूईएफए वाला जो चैंपियनशिप हुआ, ये हुआ कहाँ पर था दोस्तों? ये हुआ था पुर्तगाल में, ठीक है, पुर्तगाल, पुर्तगाल के एक सिटी है एस्तादियो डो ड्रैगो, एस्तादियो नाम याद रखना है, एस्तादियो डो ड्रैगो, इसमें इस सिटी में ये जो यूएफए चैंपियनशिप हुआ और इसमें चेल्सी ने जीत लिया। 29 मई 2021 को हुआ फाइनल, तो वहां पर इसने जीत लिया। चेल्सी का अगर बात करते हैं, ये चेल्सी का दूसरा खिताब है, ठीक है। इससे पहले इसने जीता था 2012 में, 2012 में इससे पहले इसने ये खिताब जीता था। और बात करते हैं यूईएफए, यूएफए की, तो यूएफए का फुल फॉर्म होता है union of European, union of union, यहाँ पर लिखते हैं union of of European Football Association, football Association. ये फीफा का एक सब्सिडरी है। फीफा का बहुत सारे अलग-अलग कंट्रीज में, अलग-अलग कॉन्टिनेंट्स में इसका अलग-अलग सब्सिडरी है। तो यूरोपियन वाला सब्सिडरी है यूईएफए, और इसके जो प्रेसिडेंट है वो है अलेक्जेंडर कैफरीन। इसके, इसके प्रेसिडेंट यूईएफए के जो प्रेसिडेंट है वो है अलेक्जेंडर कैफरीन, और इसका जो हेडक्वार्टर है यूएफए का वो है न्योन, न्योन स्विट्जरलैंड में, ठीक है। तो इतना ही आपको यहाँ से याद रखना है। अगला क्वेश्चन है Asian boxing championship, Asian boxing championship में 2021 में स्वर्ण पदक किस भारतीय खिलाड़ी ने को मिला? तो ये पूजा रानी को मिला है 75 किलोग्राम कैटेगरी में, ठीक है। पूजा रानी 75 किलोग्राम कैटेगरी में इसको, इनको क्या मिला है? गोल्ड मेडल मिला है, और ये इंडिया का फर्स्ट गोल्ड मेडल है, ठीक है। इंडिया का फर्स्ट गोल्ड मेडल किसके द्वारा जीता गया? तो पूजा रानी के द्वारा जीता गया, जो कि दुबई में हुआ एशियन, एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप, ठीक है दोस्तों। तो आपको ये याद रखना है, एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप में पूजा रानी के द्वारा गोल्ड मेडल जीत लिया गया है। और बात करते हैं इस पूजा रानी ने हराया किसको? तो हराया था मावलुदा मोबलोनोवा, मावलुदा मोबलोनोवा, ठीक है। इस इस चैंपियनशिप में मैरी कॉम चूक गई दोस्तों और इनको सिल्वर मेडल मिला, ठीक है, इनको सिल्वर मेडल मिला, यानी कि रजत पदक, रजत पदक से इनको संतोष करना पड़ा, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है, मैरी कॉम जो कि इंडियन बॉक्सर हैं, ठीक है, और इनको सिल्वर पदक मतलब रजत पदक मिला। पूजा रानी 75 किलोग्राम कैटेगरी में गोल्ड मेडल हासिल की दोस्तों, और इस, इस इन्होंने हराया मावलुदा मोवलोनोवा को, ठीक है। यहाँ से आपको ये याद रखना है एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2021 के बारे में। तो जो ये देखिए आपको यहाँ पर लैंग्वेज ऑफ, ये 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 गलत हो गया, ठीक है, गलत हो गया यहाँ पर, language of truth, language of of languages of truth truth essays essays 2003 से 2020 बुक किसने लिखा, ठीक है। इस इस बुक को लिखा है दोस्तों सलमान रुश्दी साहब ने। बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, आपको याद रखना है, languages of truth essays 2003 to 2020। तो आपको ये याद रखना है बुक किसके द्वारा लिखा गया है, तो ये बुक लिखा गया है सलमान रुश्दी के द्वारा। आपको याद रखना है अभी हाल ही में अवतार सिंह भसीन के द्वारा एक बुक लिखा गया था जिसका नाम था Nehru Tibet and China, Nehru Tibet and China. इन सारे बुक को आपको याद रखना है, Nehru Tibet and China. Shivshankar Menon के द्वारा भी एक बुक लिखा गया, इसका नाम था India geopolitics, India and Asia geopolitics the past and present, India and Asia geopolitics the past and present. Aditya Gupta के द्वारा अभी हाल ही में एक बुक लिखा गया दोस्तों जिसका नाम था seven lessons, seven lessons from Everest, ठीक है। तो इस बुक को आदित्य गुप्ता के द्वारा लिखा गया। इसको लिखा गया था कोविड नाइन्टीन के कारण जो ये एक फंड कलेक्ट कर रहे हैं और इसका जितना भी ये रेवेन्यू आएगा ये कोविड नाइन्टीन रिलीफ फंड में देंगे। तो आदित्य गुप्ता के द्वारा ये बुक लिखा गया सेवन लेसन्स फ्रॉम एवरेस्ट, ठीक है। तो इन सारे बुक्स को आपको याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक्स है। तो अगला क्वेश्चन है, एनआईए का अतिरिक्त प्रभार यानी कि एडिशनल चार्ज किन्हें दिया गया? तो ये है कुलदीप सिंह, ठीक है। कुलदीप सिंह को एनआईए का अतिरिक्त प्रभार दिया गया और ये अभी सीआरपीएफ के भी सीआरपीएफ के भी डायरेक्टर जनरल है कुलदीप सिंह, ठीक है, महानिदेशक है सीआरपीएफ के भी। और ये रहेंगे कब तक सीआरपीएफ के डीजी? तो रहेंगे 30 सितंबर 2020 तक, 30 सितंबर 2022 तक ये ये सीआरपीएफ के भी डीजी रहेंगे। और इन्हों इन्हीं को अभी एनआईए यानी कि नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी का पदभार भी दिया गया है, अतिरिक्त प्रभार भी दिया गया है। अभी एनआईए क्या ये, ये किसको रिप्लेस करने वाले हैं? तो एनआईए का जो हेड था अभी दोस्तों वो था योगेश चंद्र मोदी। योगेश चंद्र मोदी या वाई सी मोदी साहब को ये क्या करने वाले हैं, रिप्लेस करने वाले हैं। और 31 मई के बाद ये पदभार ग्रहण कर लेंगे कुलदीप सिंह साहब। अभी सुबोध कुमार जायसवाल को सीबीआई का चीफ भी घोषित किया गया है, सीबीआई का चीफ नियुक्त किया गया है सुबोध कुमार जायसवाल को। अरविंद कुमार और सामंत गोयल, तो ये अभी, ये भी हाल ही में न्यूज में रहे थे। अरविंद कुमार जो कि ये क्या है, आईबी के चीफ हैं, और सामंत गोयल जो कि रॉ के चीफ हैं, ठीक है। तो इन दोनों का कार्यकाल एक एक साल के लिए अभी बढ़ा दिया गया है। तो आपको इससे, इस क्वेश्चन से ये सारे फैक्ट को याद रखना है। कोविड के कारण, कोविड के कारण अनाथ हुए, कोविड के कारण अनाथ हुए बच्चों के लिए पीएम मोदी ने कितने राशि आवंटित करने की घोषणा की? मतलब जितने भी कोविड नाइन्टीन के कारण जो अनाथ हो गए बच्चे, उन सब के लिए दस-दस लाख रुपए का क्या किया है, ये राशि आवंटित करने का घोषणा पीएम मोदी के द्वारा किया गया है, दस-दस लाख रुपए, ठीक है। इसका क्या किया जाएगा, ये जो 10 लाख रुपया है बच्चों के लिए, जो भी बच्चे जो कि कोविड नाइन्टीन के कारण अनाथ हो गए हैं उनका फिक्स्ड डिपॉजिट कर दिया जाएगा, फिक्स्ड डिपॉजिट कर दिया जाएगा और उनके पढ़ाई, देख रेख, रख रखाव और 18 साल के बाद उनको सलाह मंथली कुछ भत्ता भी दिया जाएगा और उनके पढ़ाई लिखाई का भी व्यवस्था किया जाएगा। उनका ये क्या हुआ है, इन्हीं के तहत, इस इन्हीं के तहत क्या हुआ है, उनके स्वास्थ्य बीमा कवर भी 5 लाख का दिया जाएगा, जो कि आयुष, आयुष मंत्रालय द्वारा दिया जाएगा। तो आपको ये याद रखना है कि कोविड नाइन्टीन के कारण अनाथ हुए बच्चों के लिए पीएम मोदी ने दस-दस लाख रुपए की राशि आवंटित करने की घोषणा की है। और ये किस योजना के तहत है, तो ये योजना है PM care, PM care children's scheme, ठीक है। पीएम केयर चिल्ड्रेंस स्कीम के तहत इस, इस घोषणा को क्या किया गया है, इसको घोषणा, इसकी घोषणा की गई है दोस्तों। तो आपको याद रखना है पीएम केयर चिल्ड्रेंस स्कीम के तहत पीएम मोदी के द्वारा कोविड नाइन्टीन के कारण अनाथ हुए बच्चों के लिए दस-दस लाख रुपए की घोषणा की गई है। आगे करते हैं बात, माउंट निरा निरागोंगो, ठीक है, माउंट निरागोंगो जो कि एक एक्टिव वोल्केनो है, ठीक है दोस्तों, एक्टिव वोल्केनो, इसमें अभी अभी विस्फोट हो गया है, ठीक है, इसमें अभी अभी विस्फोट हो गया है, वो किस देश में है, ठीक है, वो किस देश में है, ठीक है, तो ये है कांगो गणराज्य, ठीक है, आपको याद रखना है, ये है कांगो गणराज्य। और यहाँ देख रहे हैं माउंट निरागोंगो में अभी अभी विस्फोट हो गया है, ये एक एक्टिव ज्वालामुखी है। और यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर इस, इस जगह पर, इस जगह पर ये रवांडा और युगांडा, रवांडा और युगांडा का सीमा पर ये माउंट निरागोंगो है दोस्तों। और इसमें एक विस्फोट हुआ है जो कि एक्टिव ज्वालामुखी है और इसमें अभी विस्फोट हो गया है, ठीक है। और इसकी ऊंचाई की बात करें, माउंट निरागोंगो की ऊंचाई की बात करें तो चौंतीस सौ मीटर है, ठीक है। आपको ये भी याद रखना है क्योंकि current affairs से फैक्ट स्टैटिक जीके भी पूछ लिए जाते हैं। और इसमें सब अभी जो लास्ट में इसमें जो विस्फोट हुआ था वो 2002 में हुआ था और इसके बाद अभी अभी 2021 में इसमें विस्फोट हुआ है। और ये रवांडा और युगांडा के सीमा पर है। और बात करते हैं माउंट निरागोंगा की, तो दोस्तों ये विरुंगा नेशनल पार्क के अंदर है। विरुंगा, एक मिनट, हम्म, विरुंगा, विरुंगा नेशनल पार्क, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है कि विरुंगा नेशनल पार्क के अंदर माउंट निरागोंगा पर्वत में अभी अभी विस्फोट हो गया है। चलिए, विरुंगा नेशनल पार्क, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, सीबीएसई ने, CBSE central board of secondary education ने किसके सहयोग से artificial intelligence teacher training programme launch किया है? मतलब कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का टीचर ट्रेनिंग वाला प्रोग्राम, मतलब दो सौ ल-, 200 टीचर्स को, कंप्यूटर साइंस के टीचर्स को, को क्या किया गया है, क्या किया जाएगा, फ्री में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाला टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम करवाया जाएगा। किसके मदद से, किसके साथ ये समझौता किया गया है, किसके साथ कोलेबोरेट किया गया है? तो यह दोस्तों ये आईबीएम के साथ सीबीएसई ने अभी कोलेबोरेट किया है कि आईबीएम के साथ मिलकर ये artificial intelligence teacher training programme करवाएगा, वो भी फ्री में 200 टीचर्स को सीबीएसई के द्वारा कराया जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते होंगे CBSE partners with IBM to integrate artificial intelligence curriculum in 200 schools in India, ठीक है, 200 स्कूल्स में कराया जाएगा। तो ये रही आईबीएम के साथ। तो बात करते हैं सीबीएसई की। सीबीएसई की तो दोस्तों ये एक गवर्नमेंट बॉडी है, ठीक है, एक गवर्नमेंट बॉडी है। और सीबीएसई का, सीबीएसई का जो स्थापना हुआ था वो हुआ था 3 नवंबर उन्नीस सौ बासठ को। आपको याद रखना है 3 नवंबर उन्नीस सौ बासठ को। अभी इसके जो चेयरपर्सन है वो है <coughs> सॉरी मनोज आहूजा। मनोज आहूजा इसके अभी चेयरपर्सन हैं, आपको याद रखना है मनोज आहूजा। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है सीबीएसई का? तो न्यू दिल्ली में है, इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। बात करते हैं आईबीएम की। आईबीएम एक अमेरिकन मल्टीनेशनल कंपनी है दोस्तों, और इसका फुल फॉर्म होता है international business machine corporation, international business machine corporation, machine corporation, ठीक है। और आईबीएम का जो इसकी स्थापना बहुत पुरानी कंपनी है, 16 जून 1911 को इसकी स्थापना हुई थी आईबीएम की और बहुत पुरानी कंपनी है। बात करते हैं इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यूयॉर्क में है। कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में है। मैंने पहले ही बोला था ये एक अमेरिकन इंटर मल्टीनेशनल कंपनी है, तो न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर है। और अभी जो इसके सीईओ हैं और चेयरमैन है तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये इंडिया से हैं अरविंद कृष्णा। अरविंद कृष्णा अरविंद कृष्णा अभी इसके सीईओ और चेयरमैन है। इसके प्रेसिडेंट की बात करें तो प्रेसिडेंट हैं जिम वाइटहर्स्ट, जिम वाइटहर्स्ट। तो आपको याद रखना है ये सारे फैक्ट्स जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जिम वाइटहर्स्ट इसके अभी प्रेसिडेंट है आईबीएम के। आपको याद रखना है आईबीएम से, आईबीएम का स्थापना हुआ था 16 जून 1911, इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में, इसके चेयरमैन और सीईओ है अरविंद कृष्णा, प्रेसिडेंट है जिम वाइटहर्स्ट। तो आईबीएम के बारे में हो गया। और सीबीएसई के गूगल के बारे में तो हम लोग जानते ही हैं, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसका जो सीईओ है वो भी इंडिया से हैं, सुंदर पिचई साहब। चलिए हम बात करते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो जो हमारा अगला क्वेश्चन है सोलर बेस्ड इलेक्ट्रिफिकेशन प्रोग्राम, जो सोलर बेस्ड सोलर सिस्टम के द्वारा, सोलर एनर्जी के द्वारा जो इलेक्ट्रिफिकेशन प्रोग्राम किस राज्य ने लॉन्च किया है? तो दोस्तों यह है हमारा गोवा का सरकार, ठीक है। गोवा के सरकार द्वारा, गोवा के सरकार, गोवा के मुख्यमंत्री सीएम प्रमोद सावंत के द्वारा सोलर बेस्ड इलेक्ट्रिफिकेशन प्रोग्राम को लॉन्च किया गया है। इसके तहत क्या किया जाएगा कि जो रीन्यूएबल एनर्जी सोर्स के द्वारा क्या किया जाएगा, इलेक्ट्रिफिकेशन किया जाएगा, जहां पर ऐसे ऐसे जगह जहां पर कि इलेक्ट्रिसिटी नहीं पहुंच पा रही है तो वहां पर ये इलेक्ट्रिसिटी सोलर बेस्ड वाला एनर्जी इलेक्ट्रिसिटी पहुंचाया जाएगा। दूसरा, ग्रीनरी का भी खास ख्याल रखा जाएगा, ठीक है, ग्रीनरी का भी नेचर को प्रोटेक्ट करने के लिए भी ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया है। और ये किस दिन किया गया था? तो गोवा का, गोवा का जो स्थापना दिवस है तीस मई, गोवा का स्थापना दिवस है तीस मई, उसी के उपलक्ष्य पर गोवा के सीएम प्रमोद सावंत के द्वारा सोलर बेस्ड इलेक्ट्रिफिकेशन प्रोग्राम को लॉन्च किया गया है। आपको याद रखना है गोवा से रिलेटेड कुछ फैक्ट्स को, तो आपको यहाँ के प्रेसिडेंट और गवर्नर के बारे में आपको याद होना ही होना चाहिए। आप एक बार कमेंट में गोवा के प्रेसिडेंट गवर्नर के बारे में आप बता देंगे, ठीक है, गोवा के गवर्नर के बारे में। और यहाँ का सीएम कौन है? प्रमोद सावंत। हरियाणा के सीएम कौन है? मनोहर लाल खट्टर। और बात करते हैं यहाँ के गवर्नर के बारे में, तो आपको बताना है क्योंकि मैं डेली डेली इसका रिवीजन आपको करवा रहा हूँ। राजस्थान के सीएम है, राजस्थान के सीएम है अशोक गहलोत। और यहाँ के जो गवर्नर है दोस्तों कलराज मिश्र। मध्य प्रदेश की बात करते हैं तो यहाँ के सीएम है शिवराज सिंह चौहान। और बात करते हैं इसके गवर्नर के बारे में तो आनंदीबेन पटेल यहाँ की गवर्नर है। अगला क्वेश्चन है युद्ध अभ्यास, ठीक है, जो कि एक मिलिट्री एक्सरसाइज है, हाल ही में किस देश के साथ संपन्न हुआ है? तो युद्ध अभ्यास अमेरिका के साथ इंडिया और अमेरिका मिलकर युद्ध अभ्यास मिलिट्री एक्सरसाइज को संपन्न कराता है दोस्तों। अमेरिका और इंडिया मिलकर युद्ध अभ्यास मिलिट्री एक्सरसाइज करता है। तो युद्ध अभ्यास जो कि हाल ही में संपन्न हुआ है वो अमेरिका के साथ कराया गया है। अमेरिका के साथ और कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज होता है? तो टाइगर ट्रम्प आपको याद रखना है, टाइगर ट्रम्प, ठीक है, टाइगर ट्रम्प। और दूसरा याद रखना है वज्र प्रहार, ठीक है, वज्र प्रहार, ठीक है, आपको ये याद रखना है। ये जो युद्ध अभ्यास हुआ था दोस्तों ये राजस्थान में हुआ था इस बार, राजस्थान 2021 वाला युद्ध अभ्यास राजस्थान में हुआ था, वज्र प्रहार। और एक मालाबार होता है, ठीक है, एक मालाबार होता है जो कि त्रिपक्षीय युद्ध अभ्यास है, ठीक है, त्रिपक्षीय युद्ध अभ्यास है। इसमें जापान और अमेरिका और इंडिया का नेवी फोर्स, नेवी जो होता है वो भाग लेता है, जापान, इंडिया और अमेरिका का। तो आपको याद रखना है जापान के बारे में। और यहाँ आता है बात जापान का, तो जापान के साथ इंडिया का कौन-कौन सा युद्ध अभ्यास होता है, मिलिट्री एक्सरसाइज होता है दोस्तों, तो याद रखना है बहुत ही इंपॉर्टेंट, सहयोग काइजन, ठीक है, सहयोग काइजन, काइजन। और याद रखना है इसके बाद सिन्यू मैत्री, सिन्यू मैत्री जापान के साथ किया जाने वाला युद्ध एक्सरसाइज है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको ये सारे इंपॉर्टेंट युद्ध एक्सरसाइज, मिलिट्री एक्सरसाइज आपको याद रखना है। ब्रिटेन के साथ कौन-कौन सा किया जाता है, तो ब्रिटेन के साथ किया जाता है अजय वॉरियर, याद रखना है अजय वॉरियर, अजय वॉरियर, आपको इसे भी याद रखना है। बांग्लादेश के साथ कौन किया जाता है, बांग्लादेश के साथ संप्रीति, संप्रीति युद्ध एक्सरसाइज यानी कि मिलिट्री एक्सरसाइज बांग्लादेश और इंडिया के साथ करा जाता है। तो आपको ये सारे फैक्ट्स याद रखने हैं। मैं, मैं इन सारे current affairs के साथ स्टैटिक जीके के फैक्ट्स भी आप लोगों के लिए करा रहा हूं। आपको अगर वीडियो अच्छा लगता है, इसकी जानकारी अच्छी लगती है तो आप कमेंट, लाइक और सब्सक्राइब करेंगे। दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना इसीलिए नहीं भूलेंगे क्योंकि यहाँ पर आपके लिए बहुत सारे कोर्सेज चलाए जा रहे हैं और अभी बहुत सारे कोर्सेज आपके लिए लाए जाएंगे जो कि, जो कि आपके लिए बहुत ही यूजफुल होगा। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को दबा लें जिससे कि आपको ऐसे ही यूजफुल वीडियोज की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। दोस्तों अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें और टेलीग्राम से इस पीडीएफ को डाउनलोड करके रिवीजन करें। तो चलिए हम मिलते हैं अगले सेशन में अगले current affairs के साथ। तब तक के लिए अलविदा दोस्तों।